है तनुज, वो मजबूत करनी पड़ेगी।
अच्छा सर 2027 में मुख्यमंत्री का चेहरा bsp की तरफ से akash anand होते नजर आएंगे आपके लिए?
देखिए बिल्कुल, ये तो, ये तो पार्टी का फैसला होगा किस तरह से होंगे, क्योंकि अभी उतना अनुभव उनके पास नहीं है। दूसरों को भले ही akash anand कहते हैं कि भाई उन्होंने इक्का दुक्का चुनाव लड़े हैं उस
आप देखिए कि ये बड़े चेहरे नजर आते हैं mayawati के साथ, कई और ऐसे विधायक सांसद मौजूद नजर आए जो mayawati से अलग हटते हुए नजर आए, सिर्फ और सिर्फ उनकी नीतियों, उनके फैसलों।
नमस्कार, NEXT9NEWS देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ तनुज दीक्षित। लोकसभा चुनाव 2024 के इस महापर्व में छह चरण के मतदान जो है वो संपन्न हो चुके हैं और अब आखिरी चरण के मतदान 1 जून को होने वाले हैं। 4 तारीख को परिणाम आ जाएंगे और परिणाम आने के बाद ये कयास लगाए जा रहे हैं कि जो पद akash anand से mayawati ने छीना था, उनके उत्तराधिकारी का और कोऑर्डिनेटर का पद उन्हें वापस दिया जा सकता है। और उत्तर प्रदेश में जो विधानसभा चुनाव 2027 में होने वाले हैं, उन चुनावों को लेकर bsp पार्टी दोबारा तैयारी करती नजर आ सकती है। जैसे कि आप सभी ने देखा कि 2024 के चुनावों में, अ, बहुत सक्रिय तरीके से bsp पार्टी जो है तैयारी करती नजर आई, चुनाव प्रचार करती नजर आई, लेकिन आखिरी चरण के मतदान से पहले mayawati जो है वो कहीं ना ऐसे गायब हो गई कि आप पूछे मत। जिस तरह से वो चुनाव प्रचार शुरुआत से करती नजर आए थे, आ रही थी, लेकिन छठे चरण के बाद mayawati ने एक दो ज-, जगह जाकर चुनाव प्रचार करा, उसके बाद उन्होंने चुनाव प्रचार करना बंद कर दिया। ऐसे में अगर akash anand अगर होते तो, अ, ये भरोसा जताया जा रहा है कि akash anand आखिरी दम तक चुनाव प्रचार करते नजर आते और वोट साधने का काम करते। ऐसे में सवाल अपने सहयोगी अमन सर से लेंगे। अ, अमन सर, क्या स्थिति यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है कि चुनाव परिणाम के बाद akash anand को एक बार फिर से पार्टी में वही जिम्मेदारी मिलती दिखाई दे रही है आपके लिए?
देखिए बिल्कुल, और जिस तरह तनुज हम देखें कि पूरा मामला कि mayawati ने जिस तरह आ-, akash anand को निलंबित किया, उनको तमाम पदों से हटाया, ये हमेशा के लिए नहीं हटाया। उन्होंने कहा कि वो अभी, अ, जो राजनीतिक तौर पर बहुत मजबूत नहीं है, अनुभव उनके पास नहीं है। इसी आधार पर उन्होंने कहा कि भाई इस बार आप जो प्रचार प्रसार बचा है बाकी उसमें आप अपनी भूमिका मत निभाइए, आप थोड़ा सीखिए, जानिए, और उस आधार पर उन्हें कम से कम घर में बैठने के लिए उन्होंने कहा, लेकिन ये नहीं कहा कि उनको मैंने हमेशा तक के लिए बैठा दिया। और देखिए जाहिर सी बात है कि mayawati को यहाँ पर एक मजबूत सहारे की ज़रूरत है पार्टी के हिसाब से अगर देखा जाए, क्योंकि mayawati की बात कौन, ये बड़ा सवाल bsp के अंदर कहीं ना कहीं उठता हुआ दिखाई पड़ता है। अब यहाँ पर कोई भी बड़ा नेता आप देखिए bsp के अंदर नजर नहीं आता जो पार्टी की जिम्मेदारी को संभाल कर आगे बढ़ सके। उत्तर प्रदेश में bsp काफ़ी मजबूत पार्टी, आप देखिए 2009 की अगर बात करें लोकसभा चुनावों में 20 से 22 सीटें bsp जीती हुई नजर आती है, लेकिन जैसे ही 2012 में, अ, एक तरीके से उत्तर प्रदेश की राजनीति में mayawati का शासन खत्म होता है और जो 2014 में चुनाव होते हैं, मोदी लहर आती है, उसमें एक भी सीट bsp के पास नहीं आती, लेकिन बावजूद इसके उनके पास तकरीबन 19% का वोट बैंक रहता है जो उनको मिलता रहा है। तो ये, अ, अहम बात हो जाती है कि जो वोट बैंक उनके साथ में शुरुआत से था वो अभी भी बदस्तूर उनके साथ बना हुआ है। अब इसको किस तरह से आगे बढ़ाना है, किसमें, अ, इसमें किस तरह से बढ़ोतरी करनी है, इसके ऊपर bsp को जरूर मंथन करना है। इसमें akash anand एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं, क्योंकि देखिए युवाओं के अंदर उनको लेकर एक अलग तरह का क्रेज बनता हुआ नजर आया, खासकर अगर दलित समुदाय की बात करें, क्योंकि यहाँ पर जिस तरह की भाषणबाजी, जिस तरह की बयानबाजी एक तरीके से आ, कहें कि akash anand ने मंचों से की, वो ये अपने आप में बताता है कि akash anand के अंदर जो है भाषण देने की काबिलियत है और लोगों को कम्युनिकेट करने का उनके अंदर जो मादा है वो उनको सबसे अलग बनाकर खड़ा करता है। लेकिन जिस तरह के शब्दों का चयन उन्होंने किया वो कई तरह से गलत ठहराया गया और खुद जो bsp की सुप्रीमो mayawati, उन्होंने भी कहा कि ये गलत है, इसी आधार पर उनको घर में बैठाया गया। लेकिन अब मेरे ख्याल में कि जब ये चुनाव बीत जाएगा तो जाहिर बात है उनको जिम्मेदारी दी जाएगी, क्योंकि 2027 को अगर bsp को टारगेट करना है अगर चुनावों को, तो अभी से उनको अपनी जो राजनीतिक ज़मीन है तनुज वो मजबूत करनी पड़ेगी।
अच्छा सर, 2027 में मुख्यमंत्री का चेहरा bsp की तरफ से akash anand होते नजर आएंगे आपके लिए?
देखिए बिल्कुल, ये तो, ये तो पार्टी का फैसला होगा किस तरह से होंगे, क्योंकि अभी उतना अनुभव उनके पास नहीं है। दूसरों को भले ही akash anand कहते हैं कि भाई उन्होंने इक्का दुक्का चुनाव लड़े हैं उसमें भी हारा है, लेकिन अभी akash anand को खुद को भी साबित करना है कि भाई अगर ज़मीनी स्तर पर उतरते हैं तो किस तरह की रणनीति बनाते हैं, किस तरह से लोगों को कम्युनिकेट करते हैं। ये महत्वपूर्ण हो जाता है कि राजनीति में आप एक पार्टी में अगर काम करते हैं और वो पार्टी भी आपकी बुआ की पार्टी, तो ऐसे में आपकी जिम्मेदारी और भी ज़्यादा बढ़ जाती है कि आप किस तरह से आ, कह सकते हैं कि अपनी जो bsp उसको मजबूत करेंगे, क्योंकि जो शब्दों का चयन उन्होंने किया उससे कहीं ना कहीं पार्टी की छवि को भी नुकसान हुआ कि अपने ही देश की सरकार को अगर हम आतंकवादियों तुलना करेंगे तो जाहिर बात है कि ये mayawati को भी नागवार गुजरा। इसीलिए उन्होंने तुरंत akash anand को कहा कि भाई आप अभी बैठिए, अभी आपके अंदर जो राजनीतिक समझ है उसकी कमी है, आप जब थोड़ा अनुभव प्राप्त करेंगे तो एक बार फिर हम आपको बुलाएंगे। तो जाहिर बात है कि mayawati को भी कोई ना कोई सपोर्ट तो चाहिए और akash anand से बेहतर मेरे ख्याल से उनके लिए विकल्प फिलहाल कोई दिखता हुआ नजर नहीं आता है।
जी वाकई में जैसा कि आप सभी को पता है कि akash anand के विवादित बयानों के चलते mayawati ने कड़ा एक्शन उनके खिलाफ लिया था और उनसे उनकी जिम्मेदारी छीन ली गई थी। अगला सवाल अपनी सहयोगी नाजमीन से लेंगे। नाजमीन, जिस तरह से mayawati ने akash anand से उनका पद छीना, ऐसे में mayawati जो है एक बहादुर नेत्री उत्तर प्रदेश में देखी जाती हैं, बहुत अच्छे तरीके से वो काम करती आई, करती आई, कई बार उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री भी रह चुकी हैं। ऐसे में कड़ा एक्शन अपने ही भतीजे के खिलाफ उन्होंने ले लिया, ऐसे में पार्टी को फायदा दिखा आपके लिए या फिर घाटा दिखा?
देखिए, mayawati का ये फैसला mayawati पर ही भारी पड़ता हुआ नजर आया, क्योंकि mayawati की बात करें जो एक एक करके कई फैसले लेते हुए नजर आई। पहला फैसला कि अकेले चुनाव लड़ेंगे, उसके बाद अपने ही सांसदों के खिलाफ दिखाई दी। कई ऐसे सांसदों के टिकट यहाँ पर mayawati ने भी काटे, जिसके बाद वो समाजवादी पार्टी का रुख करते हुए दिखाई दिए। कई बसपा के बड़े चेहरे जैसे कि गुड्डू जमाली की बात करें, जो कहीं ना कहीं 2022 के चुनावों में अहम भूमिका निभाते हुए नजर आए थे, वो अब समाजवादी पार्टी का हिस्सा है, जिसके लिए देखा जाए तो mayawati ने ये बड़ी गलती की। यहाँ पर दानिश अली की बात करें, वो कांग्रेस पार्टी का हिस्सा बनते हुए नजर आ रहे हैं, जहां पर mayawati को उनके साथ रहना चाहिए था। आप देखिए कि ये बड़े चेहरे नजर आते हैं mayawati के साथ, कई और ऐसे विधायक सांसद मौजूद नजर आए जो मायावती से अलग हटते हुए नजर आए, सिर्फ और सिर्फ उनकी नीतियों, उनके फैसलों के खिलाफ और लोकसभा चुनाव के दौरान जो वो फैसले लेते हुए नजर आई। अब अपने ही भतीजे को पहले सार्वजनिक रूप से ऐलान करते हुए नजर आई कि वो उत्तराधिकारी हैं, पार्टी की तरफ से अब वही कमान संभालते हुए नजर आएंगे, सारी चीजें यहाँ पर akash anand को सौंप दी जाएंगी। लेकिन देखने को ये मिलता है कि कुछ ही दिनों बाद जब akash anand का एक बयान सामने आता है कि बुलडोजर वाली नहीं आतंकवादियों की सरकार है, तो यहाँ पर एक्शन मायावती तुरंत ले लेती हैं और एक्शन लेते हुए देखा जाता है कि उन्हें दो पदों से हटा दिया जाता है। ये कहा जाता है कि परिपक्व नहीं है, लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर मायावती को ये मालूम था कि वो परिपक्व नहीं है, अगर उन्हें मालूम था कि राजनीति में तो ऐसे बयान दिए जाते हैं, तो उन्हें पहले ही यहाँ पर उन्हें ये पद नहीं देना चाहिए था, ना ही उत्तराधिकारी बनाना चाहिए था। लेकिन मायावती ये फैसला लेती हैं, उसके बाद खुद ही social media के जरिए जाहिर कर देती हैं कि पदों से हटाया जाता है। तो akash anand के साथ मायावती ने खिलवाड़ किया, यहाँ तक कि akash anand के साथ ही नहीं बल्कि उनके पिता के साथ भी यहाँ पर मायावती ने कुछ ऐसा ही किया था बीते चुनावों के दौरान भी। तो यही सारी चीजें निकलकर सामने आती है कि मायावती को ये फैसले लेने से पहले कम से कम अपनी पार्टी के साथ तो मीटिंग कर लेनी चाहिए या सलाह मशवरा कर लेना चाहिए कि आखिरकार क्या ये निर्णय पार्टी पर भारी पड़ सकता है या फिर नहीं।
अच्छा, आपको क्या दिखाई देता है जो bsp पार्टी यहाँ पर खोखली दिखाई दे रही है mayawati के फैसलों की वजह से या फिर अपने नेताओं की वजह से? जैसे कि आपने जिक्र करा गुड्डू जमाली का, दानिश अली का, सबने देखिए पार्टी को धोखा दिया और दूसरे नेताओं से मुलाकात किया करते थे। जैसे कि आपने दानिश अली का जिक्र करा, वो कांग्रेस के बड़े-बड़े नेताओं से मुलाकात करते थे। ऐसे में मायावती ने कड़ा एक्शन लिया तो उसमें गलत क्या है?
देखिए, मायावती ने एक्शन तब लिया जब यहाँ पर एक माहौल बनता हुआ दिखाई दिया। दानिश अली का आप जिक्र कर रहे हैं, सदन के अंदर जब भारतीय जनता पार्टी के सांसद उनके खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणियों का इस्तेमाल करते हुए नजर आते हैं, यहाँ पर अमर्यादित भाषाओं का इस्तेमाल करते हैं। उस दौरान ये कहा जाता है कि दानिश अली से रमेश बिधूड़ी को माफी मांगनी चाहिए, माफी नहीं मांगी जाती है। उसके बाद दानिश अली पर ही एक्शन मायावती ले लेती हैं कि पार्टी की गतिविधियों के खिलाफ जा रहे हैं, इसलिए उन पर एक्शन लिया जाता है। लेकिन ऐसा कोई भी यहाँ पर नेताओं द्वारा कदम नहीं उठाया गया, ना सांसदों द्वारा उठाया गया। लेकिन अगर मायावती अगर ऐसे फैसले लेती हुई नजर आती है तो आने वाले वक्त में उनकी पार्टी और भी ज्यादा टूटती हुई नजर आ सकती है, जैसा कि अभी यहाँ पर गुड्डू जमाली, दानिश अली यहाँ पर अलग हटते हुए नजर आए हैं।
जी वाकई, जैसा कि नाजमीन ने बताया कि अपने फैसलों की वजह से यहाँ पर bsp पार्टी पूरी तरह से खोखली नजर आ रही है। अब देखते हैं कि आने वाले समय में क्या स्थिति यहाँ पर रहने वाली है और आखिरकार किस तरह से यहाँ पर मायावती अपनी पार्टी को बचाती नजर आएंगी या फिर नहीं। आपको खैर क्या कुछ लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया, हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।